हेलो दोस्तों and welcome back to my channel और यह देखें गाउं में कितने बड़िया आम के पेड़ में आम लगा हुआ है और यह हमारी boundary के अंदर ही है यह पेड़ तो आकर शेक्टम enjoy करता है और रोज सुबर सुबर चत पर आ जाता है mango देखने के लिए तो बहुत अच्छा लगता है और बहु enjoy कर रहे हैं अपना vacation और मैंने सुचा आप लोग के साथ भी थोड़ा share करती हूं कि हम लोग कैसे रह रहे हैं क्या क्या हो रहा है तो बस एक function था हल्दी का उसके लिए देखिए यह outfit पैना था मैंने और ready हो गई और आकरश ने यह real निकाला है तो बस हम लोग जा रहे हैं ग हमारा गाओं बहुत ही सुन्दर है और गाओं के बीचों बीच यह बहुत ही सुन्दर सा मंदिर बना हुआ है शीव जी का तो यह मैं आप लोग को दिखा रही हूं और थलके से हमारे गाओं के नजारे और हम लोग पहुंच के अभी function में तो यहां पे देखिए कुछ हुआ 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 है और यहां पे पापा की न्यू कार आने वाली है इसलिए हम वेड़ कर रहे है हम का लेने जा रहे है आगे गाड़ी अकश्व तुम आगे बेट जाओ यहां बेट जाओ यहां बेट जाओ बंद करो हां मज़ा रहा अकश को वाओ फ्रेंट्स को पताओ कैसे लग रहा है अच्छा लग रहा है और मंदीर के रास्ते में मुझे यह देखें शादी का कोई इवेंट था उसके नजारे दिखें और कितना बड़ियां डांस हो रहा है यहां पर और उसके बाद यहां पर देखें हम लोग आ गए हैं मंदीर हमारे हम बहुत प्राचीन हनुमान मंदीर है जहां पर हम बच्पन से ही आते हैं लेकिन यहां पर अभी रेनोवेशन का काम चल रहा है तो ऐसे लुक का रहा है और एक तो रात का टाइम था तो कार की भी वीडियोज में दिखाऊंगी एक तब मैसे ही आया है यहां पर लाइट बिल्कुल भी नहीं जल रही थी तो यहां पर देखें कार की पूजा कर रहे हैं मंदीर में और फाइनली कार हमारे पार्किंग में आ गई है यह देखिए और यहां पर देखिए नेक्स डे हम लोग न्यू कार में बैटके गए थे पापा के फ्रेंट के यहां पर प्रिप्रवेश की पूजा थी तो उन्होंने गन्या घर बनवाया था तो हम लोग सुबह सुबह चल के लेकर गया थे राष्ते में भी तो यह देखिए यहां पर यह थोड़े कऊंगे रास्ते बहुट थे वहां पर और हम लोग पन्च गया है है बाजार में जो हांपे स्वीट्स वगईरा लिए हम लोग और उसके बाद होद दिखिए हम लोग पन-चुके हैं जहां पर घर और यहां पर देखिए लंच करने के बाद हम लोग निकल गए हैं अपने घर की तरप और बहुत अच्छा लगा सबसे मिलके और बहुत प्यारा सा एवेंट था और आकश यहां पर देखिए कार में बैठ गया है और थोड़े से ठक भी गया है